निकल गया।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का C I E T N C E R T के लाइव फोन इन इंटरैक्टिव कार्यक्रम में। उर्दू की इस कक्षा में हमारे सभी दसवीं कक्षा के तलबा हमारे साथ जुड़ सकते हैं और हमारे साथ इस विषय को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। हम आज बातचीत करने वाले हैं, गुफ्तगू करने वाले हैं रुबाई पर। अगर आपके पास कोई सवाल है तो हम तक ज़रूर पहुंचाइए। इस वक्त आप हमें देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर दस पर। अगर कोई सवाल पूछना चाहे तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। नंबर है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर मुअज़्ज़मुद्दीन सर। बेहद स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
बहुत बहुत शुक्रिया बच्चों, आपका भी इस्तकबाल है इस प्रोग्राम में।
जी सर से हम बातचीत थोड़ी देर में शुरू करेंगे और रुबाई क्या है इसके बारे में जानेंगे और इसका मतलब क्या होता है और इससे हम क्या समझते हैं, हम सब कुछ जानेंगे। इससे पहले कि हम इस बातचीत को, गुफ्तगू को शुरू करें, हम आप सभी को बताना चाहते हैं that we are extremely proud of the fact that India assumed G twenty presidency and would convene the G twenty Leaders Summit for the first time in the country this year. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India's G twenty presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play an important role by finding global pragmatic solutions for the well-being of all, and in doing so manifest its true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or should I say the world is one family. तो चलिए इसी के साथ हम सर से अपना पहला सवाल जानना चाहेंगे। सर, रुबाई का जो मतलब है वो क्या होता है?
रुबाई का मतलब होता है, ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, इसका मतलब है चार, यानी ये एक पोएम की एक किस्म है जिसमें सिर्फ चार मिसरे होते हैं और चार मिसरों में अपनी बात मुकम्मल करनी होती है बच्चों को, तो शायर को। और चूँकि इसके पहले हम गज़ल भी पढ़ चुके हैं, कसीदा तो नहीं पढ़ा होगा लेकिन और दीगर असनाफ पढ़ी होंगी, लेकिन रुबाई को समझने से पहले अगर हम ये देखें कि जो है गज़ल का क्या फॉर्मेट है, कसीदा किसे कहते हैं, मरसिया, तो जैसा कि हमें इल्म है कि किसी भी ज़बान के लिटरेचर को हम दो हिस्सों में तकसीम करते हैं या कर सकते हैं। एक प्रोस फार्म होता है, दूसरा पोइट्री फार्म होता है, और इन दोनों फार्म की अलग अलग बहुत सारी इसमें जो है असनाफ होती हैं, लिटरेरी जेंट्स होते हैं, तो उनको अलग अलग जो है हिस्सों में बांटा गया है। इसी तरह अगर हम पोइट्री के फार्म को देखें तो उसमें उर्दू की बात अगर हम करते हैं तो गज़ल भी है, कसीदा भी है, मरसिया है, मसनवी है, मुखम्मस है, मुसद्दस है, रुबाई है, क़ता वगैरह वगैरह मुख्तलिफ़ असनाफ इसमें जो है। तो आज हम सिर्फ जिस फार्म पे बात करना चाहते हैं वो सिर्फ रुबाई पे बात करेंगे। जैसा कि अभी हमने इसकी वजाहत की कि अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और इसका मतलब होता है शायर, यानी वो मुख्तसर सी नज़्म जिसमें सिर्फ चार मिसरे होते हैं और चार मिसरे में ही अपनी बात शायर को मुकम्मल करनी होती है। फ़िक्र व ख़याल के एतबार से बहुत इसमें मरबूत होती है ये और मुकम्मल होती है। यानी चार मिसरों में शायर के लिए बड़ी आजमाइश होती है कि इन चार मिसरों में किस तरह वो अपने ख़याल का इजहार कर सके। रुबाई के साथ साथ एक और फार्म का नाम आ जाता है क़ता। और क़ता कहते हैं जिसको मतलब अलग करने को या काटने को, वैसे लफ्ज़ी मानी इसके ये हैं। लेकिन क़ता भी आम तौर पे इसमें भी चार मिसरे होते हैं और चार मिसरों की इस मुख्तसर नज़्म में कोई ज़रूरी नहीं कि सिर्फ चार मिसरे ही हों, बल्कि चार से ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन रुबाई में सिर्फ चार मिसरे होते हैं। पहला फ़र्क तो ये है। दूसरा फ़र्क रुबाई और क़ता में यह है कि रुबाई में पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफ़िया होता है, यानी राइमिंग वर्ड्स तकरीबन सेम होने चाहिए। और दूसरी बात यह है कि क़ते में पहला, दो ती, पहला, तीसरा और चौथा मिसरा वो हम काफ़िया होता है। तो इस एतबार से देखें तो रुबाई और क़ता में बहुत मामूली सा फ़र्क है। रुबाई में सिर्फ चार मिसरे होते हैं, जबकि क़ता में चार मिसरे भी होते हैं, चार से ज़्यादा भी हो सकते हैं। और रुबाई में जो है पहला, दूसरा, चौथा मिसरा हम काफ़िया होता है और क़ते में पहला, तीसरा और चौथा मिसरा हम काफ़िया होता है। इसी तरह अगर हम देखें कि तो रदीफ़ तो हो सकती है जैसे, लेकिन रुबाई में रदीफ़ भी हो सकती है, रदीफ़ नहीं भी हो सकती है। हमारे तालिब इल्म जैसा कि गज़ल के में पढ़ चुके होंगे कि का, काफ़िया किसको कहते हैं, रदीफ़ किसको कहते हैं, या और भी जिस तरह के इस्तिलाहात हैं उन्हें क्या कहते हैं, तो उसको वो पढ़ चुके होंगे। तो यहाँ काफ़िया और रदीफ़ के बारे में ज़्यादा वजाहत की ज़रूरत नहीं है, चूँकि आप पहले पढ़ चुके हैं। तो सिर्फ ये कहना है कि रुबाई में बग़ैर रदीफ़ की भी हो सकती है और बग़ैर रुबाई रदीफ़ के साथ भी हो सकती है। जो बग़ैर रदीफ़ की होगी उसको हम गैर मुरद्दफ़ रुबाई कहेंगे और जो कम रदीफ़ के साथ होगी उसको हम मुरद्दफ़ वाली रुबाई कहेंगे। जैसे गज़ल में होता है गैर मुरद्दफ़ गज़ल और मुरद्दफ़ गज़ल। तो इसी तरह हम देखते हैं कि रुबाई में और क़ते में जो फ़र्क उसे हमने वाज़ेह कर दिया और दोनों में मामूली फ़र्क जो है वो उसको भी वाज़ेह कर दिया है। यहाँ रुबाई में सिर्फ चार मिसरे होते हैं और शायर को पूरी अपनी क़ुव्वत आज़मानी होती है कि अपनी बात को इन चार मिसरों में मुकम्मल कर ले। फ़िक्र ख़याल के एतबार से ये बहुत मरबूत होती है और इसका पहला तीसरे मिसरे में काफ़िया नहीं होता, इसके रुबाई के तीसरे मिसरे में काफ़िया नहीं होता, लेकिन बाज़ रुबाइयाँ ऐसी भी मिलती हैं जिनके चौथे मिसरे में भी काफ़िया हो सकता है। यह शायर की अपनी फ़िक्र के एतबार से कोई बहुत अच्छा उस्ताद शायर है तो वो चौथे तीसरे मिसरे में भी काफ़िये का इस्तेमाल कर सकता है। रुबाई के बहुत सारे मौज़ूआत हो सकते हैं, इसमें इश्किया मज़ामीन भी हो सकते हैं, हमद के बारे में बात हो सकती है, नात के भी नातिया मौज़ू भी हो सकता है, हमदिया भी हो सकता है, या कोई अखलाकी मज़मून हो सकता है, फ़लसफ़े से मुतल्लिक़ कोई हो सकता है, तसव्वुर फ़ना यानी का मौज़ू हो सकता है। यानी इसकी कोई पाबंदी नहीं, मौज़ूआत के एतबार से हम कोई भी मौज़ू इसमें रुबाई कह सकते हैं, किसी मौज़ू पर हम रुबाई ये कह सकते हैं। इसमें फ़लसफ़ियाना और अखलाकी बातें भी होती हैं और नसीहत आमोज़ बातें की जाती हैं। इन चार मिसरों के ज़रिए किरदार की तरबियत का बहुत अहम हिस्सा होता है इसमें, और उसके ज़रिए हम जो है बात करते हैं कि किस तरह ये रुबाई हमारे अपने अंदर हमारे अंदर अखलाकी नशोनुमा का ज़रिया बनती है, किस तरह हमारी तरबियत का ज़रिया बनती है, इस पर बात की जाती है।
Robai और क़ता के फ़र्क के साथ साथ एक बात और है कि रुबाई में सिर्फ़ बहर हज़ज एक बहर होती वज़न होता है। अलग अलग शायरी में इसके ख़याल रखा जाता है। गज़ल में बहुत सारी बहरें इस्तेमाल हो सकती हैं और क़ता में भी होती हैं, लेकिन रुबाई के लिए सिर्फ़ बहर हज़ज ही मुस्तअमल है, इस्तेमाल की जाती है और इसके सिर्फ़ चौबीस औज़ान हैं। इन्हीं चौबीस औज़ान में ही हम रुबाई कह सकते हैं। यानी यहाँ शायरी की एक और पाबंदी होगी शायर पर कि वो इन्हीं चौबीस औज़ान के तहत अपनी बात कहे, चार मिसरों में कहे और चौबीस औज़ान के तहत कहें। जैसा कि हमने वज़ाहत की, इसका कोई ख़ास मौज़ू नहीं है, सारे मौज़ूआत पर रुबाइयाँ मिलती हैं। और ये रुबाई को एक नाम और भी, दो नाम इसके लिए और इस्तेमाल होते हैं, दो इस्तिलाहात। रुबाई को तराना भी कहते हैं और दो बैती भी कहते हैं। बैत कहते हैं वैसे शेर को, शेर को तो एक शेर और दो शेर, दो बैती जिसमें है तो उसे रुबाई कहते हैं। लेकिन मौजूदा दौर में जो नाम ज़्यादा मुस्तअमल है वो रुबाई का ही है। फ़ारसी बहुत सारी हमारी असनाफ जो है, यानी लिटरेरी फार्म जो है, फ़ारसी अरबी के ज़रिए फ़ारसी में आई, फ़ारसी के ज़रिए उर्दू में आई। मसलन अगर हम गज़ल की बात करें, कसीदे की बात करें, तो ये सारी की सारी जो है हमारे पास उर्दू में अरबी ज़बान फ़ारसी, अरबी ज़बान से फ़ारसी में और फ़ारसी से अरबी उर्दू में आई। इसी तरह अगर हम तो फ़ारसी से जो एक और क्या कहते हैं, ये रुबाई भी उर्दू में फ़ारसी ज़बान से ही आई, ज़ेर असर हुआ। और रुबाई में अगर हम बात करें तो फ़ारसी ज़बान में एक बहुत मशहूर शायर गुज़रे हैं उमर ख़य्याम। उमर ख़य्याम की रुबाइयात तकरीबन दुनिया की मुख्तलिफ़ ज़बानों में तर्जुमा होकर शाये हो चुकी हैं और मकबूल आम हो चुकी हैं। तो उर्दू में अगर हम फ़ारसी शायरी के आगाज़ के साथ साथ रुबाई को भी देखें तो शुरू से ही कुली कुतुब शाह जो पहले साहिब दीवान शायर, उनके यहाँ भी रुबाई मिलती है। मुल्ला वजी भी की हैं, मीर तकी मीर हैं, मुसफ़ी हैं, मीर हसन है, अनीस मिर्ज़ा अनीस है, दबीर हैं, ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं, अमजद हैदराबादी, जोश मलिहाबादी, जगत मोहन लाल रवां, यगाना चंगेज़ी, त्रिलोक चंद महरूम, फ़िराक गोरखपुरी, अकबर इलाहाबादी वगैरह। तो इस तरह से हम देखते हैं कि तकरीबन हर शायर ने रुबाई में तबा आज़माई की है और अखलाकी बातें की हैं। तो आज हम जिन शुरा को यहाँ पढ़ेंगे उनमें हम देखते हैं कि तीन शुरा हमारे सामने हैं। मीर बबर अली अनीस, बबर अली अनीस की शनाख्त तो वैसे मरसिया गो की हैसियत से होती है, मरसिया में इनका बहुत बड़ा नाम है। मरसिया के साथ साथ इन्होंने गज़लें भी कही हैं, लेकिन और रुबाइयात भी कही हैं। तो आइए इनकी दो रुबाई हमारे सामने हैं, हम उन पर बात करते हैं। <clears throat> आप देखिए, गुलशन में फिरूँ कि सैर सहरा देखूँ, पहली रुबाई इनकी है कि गुलशन में फिरूँ कि सैर सहरा देखूँ, या मादनों को हो दश्तो दरिया देखूँ, हर जा तेरी किस्मत के है लाखों जलवे, हैरान हूँ कि दो आँखों से क्या क्या देखूँ। अब देखिए, एक तरफ ये एक हमदिया मौजू है, यानी खुदा की तारीफ़ इसमें बयान की गई है, और जब शायर देखता है चारों तरफ अपने नज़र दौड़ाता है तो खुदा की खुदाई हर तरफ उसे नज़र आती है, चाहे वो गुलशन यानी चमन हो, हरियाली हो, बाग़ हो या सहरा हो यानी रेगिस्तान हो।
या मादनों को हो दश्तो दरिया देखूँ। अब यहाँ देखिए हर्फ़ अत्फ़ के ज़रिए तीन हर्फ़ अत्फ़ इस्तेमाल करके चार लफ्ज़ को एक साथ मिला दिया है। मादन कहते हैं कि माइंस को यानी कान को जहाँ से कोई चीज़ खोद कर निकाली जाती है, कोई नहीं कोयला वगैरह है और भी दूसरी चीज़ें हैं। तो इसी तरह पहाड़ है, को माने पहाड़, दश्त माने जंगल और दरिया तो आप जानते ही हैं। तो कहते हैं जहाँ भी नज़र जाती है, जिस तरफ भी नज़र जाती है, चाहे वो चमन हो, बाग़ हो, गुलशन हो या रेगिस्तान हो या खुदा की कुदरत वहाँ भी नज़र आती है, जहाँ कोई कान हो उसकी क्या क्या चीज़ें ज़मीन के अंदर पोशीदा हैं, पहाड़ हैं, दश्त हैं, दरिया है, यानी हर तरफ। हर जा तेरी कुदरत के हैं लाखों जलवे। हर जा माने कहते हैं जगह, तो हर जा तेरी कुदरत के हैं लाखों जलवे। तेरी कुदरत माने तेरी तेरी सन्नाई के, तेरी सन्नाई के, तेरी कारीगरी के हर तरफ जलवे हैं, यानी जिस तरफ भी नज़र जाती है जलवे ही तेरी, यानी तेरी ही करिश्मा साजी हमें नज़र आती है। यानी खुदा की खुदाई पूरी कायनात उसी की बनाई हुई है और ये कायनात इतनी खूबसूरत है कि जिस तरफ भी हम नज़र डालते हैं तो वो हमें बहुत खूबसूरत लगती है और हम हैरान रहते हैं। तो शायर उसी बात की तरफ इशारा करके कहता है कि हैरान हूँ कि दो आँखों से क्या क्या देखूँ। हालांकि दो आँखें सभी को मिली हैं देखने के लिए, लेकिन शायर अपनी हैरानी का इजहार कर रहा है कि उसका ये एक अंदाज़ बयान है, ये उसलूब है कि इन दो आँखों चीज़ों को देखने के लिए तो मेरे पास और आँखें होनी चाहिए थी, लेकिन दो ही आँखें हैं।
हम्म।
बहरहाल मैं जितना देख सकता हूँ उसको मैं देख रहा हूँ, देखूँगा और ख़ुदा की कुदरत को एतराफ़ करता हूँ कि उसने एक कायनात बनाकर इंसान के लिए कितना खूबसूरत तोहफ़ा दिया है। तो इसी तरह को लोगों ने इसको मुख्तलिफ़ हवालों से कहा है। ग़ालिब का एक शेर यहाँ पर याद आता है कि कैसे कह, कह सके कौन की ये जलवागरी किसकी है। ग़ालिब कह रहे हैं कि कह सके कौन की ये जलवागरी किसकी है, पर्दा छोड़ा है वो उसने कि उठाए ना बने। पर्दा छोड़ना माने पर्दा डालना, जहाँ तरफ वो नज़र जाती है कुदरत की करिश्मा साजी नज़र आती है और पर्दा ऐसा डाल रखा है जिससे भी पर्दा कुशाई कीजिए, पर्दा हटाइए तो पता चलता है कि क्या कितनी अजीब गरीब चीज़ें हैं, हर तरफ जो है नज़र जाती है। यानी ये कहने का मतलब कि जिधर देखता हूँ उधर तो ही तू है, ये कहना चाहता है शायर।
जी।
इसका एक दोहा में बड़ा अच्छा इस्तेमाल किसी ने कहा है, शायद वो कबीर का मुझे सही नहीं याद आ रहा है, लेकिन बहरहाल कि लाली देखो मेरे लाल की, लाली देखो मेरे लाल की, जित देखो तित लाल, लाली देखन मैं चली मैं भी हो गई लाल।
हम्म। जी।
तो लाल लफ्ज़ का इस्तेमाल देखिए और लाली का इस्तेमाल देखिए, यानी जब मैं देखा कि खुदा की कुदरत कहाँ कहाँ है तो मैं भी उसको तलाश में निकल पड़ा, हर तरफ गया जो है, गुलशन में गया, सहरा में गया, कोह में गया, दश्त में गया, दरिया भी देखे, सारी चीज़ें। तो जब जब मेरी नज़र ख़ुद पे गई तो मुझे भी ख़ुद ख्याल आया कि अरे मैं भी तो खुदा का ही बनाया हुआ एक नमूना हूँ, एक मशीन हूँ खुदा की।
हम्म।
तो उसे लाली देखो मेरे लाल की, लाली देखन मैं चली तो मैं भी हो गई लाल, यानी मैं भी खुदा की ही कुदरत हूँ। तो इसमें बड़ी देखिए खूबसूरत ये रुबाई है और इन चार मिसरों में शायर ने कितनी बड़ी बात कह दी कि पूरी कायनात को समेट समेट लिया है और समेटने के साथ उसका एतराफ़ भी किया है और उसमें अपनी हैरानी का इज़हार किया है कि हम दो, हमारे पास तो सिर्फ दो ही आँखें हैं, इन दो आँखों से ही हम देख सकते हैं।
बिल्कुल। जी, अल्फाज़ अलग-अलग हैं पर शायर कहना एक ही चीज़ कहते हैं।
हाँ, अब देखिए दूसरी रुबाई इनके देखिए बहुत अच्छी ये भी है कि रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है वो दिल में फ़िरोतनी को जा देता है। करते हैं तही मग़ज़ सना आप अपनी, जो ज़र्फ़ की खाली है सदा देता है। कहते हैं कि जिसको कोई रुतबा मिल जाए, ओहदा मिल जाए, जिसकी कोई हैसियत हो जाए, खुदा ने तय दिया, इंसान की अपनी मेहनत तो होती है, लेकिन ये मिंजानी बल्ला होता है कि बहुत सारे लोग मेहनत करते हैं, नहीं कामयाब हो पाते, नहीं वहाँ तक पहुँच पाते, लेकिन जिसे ये रुतबा मिल गया, ओहदे या कोई हैसियत उसको मिल गई, तो वो अपने दिल में किसको, किस चीज़ को जगह देता है?
हुँ।
फ़िरोतनी। फ़िरोतनी कहते हैं खाकसारी को, आजिज़ी को, यानी अपने आप को बहुत नीचा करके वो दिखलाता है, कमतर करके दिखलाना चाहता है, उस पर वो रश्क तो करता है लेकिन उस पर इतराता नहीं कि मैं मेरे जैसा कोई नहीं है, उसको ये ज़ेब नहीं देता, अच्छा नहीं लगता। और जो करते हैं तही मग़ज़ सना आप अपनी, तही माने खाली और मग़ज़ माने दिमाग, तही मग़ज़ माने खाली दिमाग।
हुँ।
जो खाली दिमाग है वो ज़रा ज़रा सी बात पे इतराते रहते हैं और अपनी तारीफ़ खुद करते रहते हैं।
खुद करते रहते हैं।
अब देखिए इन तीन बातों को कहने, तीन मिसरों में बातें करने के बाद एक बड़ी अच्छी मिसाल दी है कि जो ज़र्फ़ की खाली है सदा देता है। ज़र्फ़ कहते हैं बर्तन को। आप देखिए खाली बर्तनों को अगर आप उस पर इस तरह मारिए तो हल्का आवाज़ ज़्यादा करता है, लेकिन अगर उसमें कोई गल्ला भर दीजिए, पानी आ जाए, दूध भर दीजिए, तो उसमें फिर वो आवाज़ उसकी बहुत कम हो जाती है, नहीं के बराबर।
जी।
तो इंसान अंदर से जितना ही भरा होगा उतना ही आवाज़ कम करेगा और जितनी खाली होगा वो एक मिसाल दे दी यहाँ पर मीर अनीस ने कि जो ज़र्फ़ की खाली है सदा देता है, यानी बर्तन हमारा है, यानी इसीलिए। और इसी एक एक इस्तिलाह बनी है उर्दू में, एक तरकीब बनी है कि कहा अक्सर लोग कहते हैं कि भाई वो आदमी तो बड़ा कम ज़र्फ़ है, सुना होगा आपने बातचीत में भी इस्तेमाल तो कम ज़र्फ़ है।
जी, जी।
तो ज़र्फ़ जो ज़र्फ़ की खाली है सदा देता है। या इसकी मिसाल एक और आप इस तरह भी ले सकते हैं कि फल और दरख्त की मिसाल, जो जिस दरख्त पे फल लगते हैं वो झुक जाता है, अकड़ता नहीं।
हुँ।
अकड़ जो है मुर्दे की पहचान है और नरमी जो है अभी इंसान की पहचान है, इंसान की पहचान।
जी। इंसान की पहचान।
तो वही कहते हैं कि हमें जो अगर कोई रुतबा और ओहदा मिल गया है तो हमें अकड़ना नहीं चाहिए, इतराना नहीं चाहिए, बल्कि एतराफ़ करना चाहिए और जो है अपने अपने अंदर खाकसारी और आजिज़ी पैदा करनी चाहिए।
हुँ।
हिंदी में इसके लिए दो और बातें कही जाती है, बहुत कहावतें वो हैं कि अधजल गगरी छलकत जाए। आपने सुना होगा कि जिस पानी कम होता है जिसमें घड़े में या गगरी में, तो वो छलकती रहती है, छलकती जाती है, और पानी जब भरा रहता है तो उसमें छलकना उसका बंद हो जाता है।
जी, जी। वो ज़्यादा छलकता है। जी।
तो कहते हैं इसी तरह इंसान को भी अपने अंदर ज़र्फ़ पैदा करना चाहिए।
हुँ।
और एक और कहावत है कि थोथा चना बाजे घना।
हाँ जी।
तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। आप देखिए, आइए हम अगले शायर को लेते हैं, इनकी रुबाई को पढ़ते हैं।
जी।
अब हमारे अगले शायर हैं तिलोक चंद महरूम, जो यहाँ पर जिनकी रुबाई है।
जी।
फितरत की दी हुई मसर्रत खोकर, औरों को न कर मलूल गमगी होकर, यह उम्र बहरहाल गुज़र जाएगी, हंस हंस कर इसे गुज़ार या रो रो कर। अब इसमें देखिए फ़ना का तसव्वुर है कि जो चीज़ इस दुनिया में आई उसे फ़ना होना है और एक दिन उसे ख़त्म होना है।
हम्म।
तो हम भी एक दिन कहीं ना कहीं हमें भी हमारा हमें एक ज़िंदगी मिली है, तो जो भी ज़िंदगी मिली है, जो भी हमारी ज़िंदगी है, जितनी भी उम्र हमारी है, उसकी हमें कद्र करनी चाहिए। फ़ितरत की दी हुई मसरत होकर औरों को ना कर मलूल गमगी होकर, यह कायनात हमारे लिए ही बनी है और इस कायनात से हमें भरपूर फ़ायदा उठाने की ज़रूरत है।
जी।
हमें आपस में ना तो ख़ुद रंजीदा हों, ना दूसरों को रंजीदा करें। मलूल कहते हैं उदास, रंजीदा। इसी तरह गमगीन को भी कहते हैं कि किसी को रंजीदा मत कीजिए, ना तो ख़ुद होइए ना दूसरों को अपने अमल से रंजीदा कीजिए। यह उम्र बहरहाल गुजर जाएगी, हंस हंस कर इसे गुजार या रो रो कर। अगर हम कुछ ना भी करें तब भी हमारी उम्र तो गुजरनी है, गुजरनी है।
बीतेगी।
तो ऐसे जब उम्र गुजरनी है तो कुछ ना कुछ दुनिया में अगर हम आए हैं तो हमें कुछ काम करके गुजारना है, कोई नाम करना है, अच्छा काम करना है, ताकि दूसरों के लिए हम एक मिसाल बन सके जो है।
हम्म।
वरना तो वरना तो ये है कि सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूँ ही तमाम होती है।
जी।
अगर हम कुछ भी ना करें तब भी ज़िंदगी हमारी ख़त्म होनी है। तो हमारी अपनी ज़िंदगी को बहुत सही तरीके से इस्तेमाल करना है।
बिल्कुल।
तो चलिए इनकी एक रुबाई होगी। एक रुबाई हम इनकी फ़िराक गोरखपुरी की लेते हैं। इनकी फ़िराक गोरखपुरी जैसा कि बहुत मशहूर नाम है, गज़लों के भी शायर रहे हैं, नज़में भी लिखी हैं और इसके साथ साथ इन्होंने रुबाइयात भी लिखी हैं।
जी। जी।
ये इलाहाबाद के रहने वाले थे और इनका पूरा नाम फ़िराक रघुपत सहाय नाम है।
जी।
रघुपत सहाय इनका नाम तखल्लुस है, फ़िराक है। गोरखपुर के रहने वाले थे, बाद में इलाहाबाद से तालीम हुई, वहाँ रहते।
हम्म।
अब देखिए यहाँ कौमियत का तसव्वुर इनकी पहली रुबाई है कि एक हल्का ज़ंजीर तो ज़ंजीर नहीं। आपने ज़ंजीर देखी होगी तो ज़ंजीर की क्या ख़ास बात होती है कि हल्का ज़ंजीर तो ज़ंजीर नहीं, एक नुक्ता तस्वीर तो तस्वीर नहीं, तकदीर तो कौमों की हुआ करती है, एक शख्स की किस्मत कोई तकदीर नहीं।
हम्म। जी।
आपने ज़ंजीर देखा हो कि ज़ंजीर जो है इस तरह तो उसका हल्का होता है, एक हल्का, दूसरा हल्का, तीसरा हल्का, तो इस तरह तो बनती जाती है। तो जंजीर ज़ंजीर हम उसे कहते हैं जब कई हल्के मिलकर ज़ंजीर की एक पूरी चैन बन जाती है तब वो ज़ंजीर बनती है।
जी।
इसी तरह कोई तस्वीर बनाने के लिए जो है सिर्फ एक नुक्ता काफ़ी नहीं बल्कि बहुत सारे नुक्तों से मिलकर एक तस्वीर बनती है, खाका बनता है।
हम्म।
इसी तरह जिस तरह से बहुत सारे नुक्तों से, बहुत सारे हल्कों से तस्वीर और ज़ंजीर बनती है, उसी तरह कौमों की भी तकदीर हुआ करती है। और कौमों की तकदीर क्या है कि उसमें हर फ़र्द का अपना, जिस तरह से ज़ंजीर के हल्के में एक हल्के की बड़ी अहमियत है, तस्वीर में एक नुक्ते की बड़ी अहमियत है, उसी तरह जो है तो कौमों की तकदीर में हर फ़र्द की अपनी एक अहमियत है। यहाँ कौमियत का तसव्वुर है और इत्तेहाद और मेल जोल का तसव्वुर है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो शायर ने प्रोग्रेसिव ज़हन की बात की है और किस किस तरह तकदीर अपने अपने आप को जो है अपनी दुनिया को बेहतर बना सकते हैं। एक शख्स की किस्मत कोई तकदीर नहीं, यानी हमारी तकदीर अच्छी हो गई तो ये कोई तकदीर नहीं है कौमों की, बल्कि हम अपने पड़ोसियों को, अपने आसपास के लोगों को, दूसरे लोगों को भी जो है अपनी तरह समझें, उनकी हौसला अफजाई करें, उन्हें आगे बढ़ने की तरगीब दें, हिम्मत अफजाई करें, तभी जो है कौमों की तकदीर बनती है। अगर एक फ़र्द हर फ़र्द अपना अलग अलग अपने बारे में सोचे तो कौम की तकदीर नहीं बन सकती। तो बच्चों वक्त की कमी के तो बाईस बहरहाल फिर भी कोशिश की गई है। रुबाई को हमने आपको बता दिया कि रुबाई क्या है, और यहाँ पर तीन शोरा की रुबाइयात के बारे में बात की गई, मीर अनीस, त्रिलोक चंद महरूम और फ़िराक गोरखपुरी के बारे में।
जी। जी।
उम्मीद है कि आपने इसे पढ़ा होगा और समझ गए होंगे। आपसे गुजारिश है कि आप ख़ुद अपनी किताब से मज़ीद इससे इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
बेहद शुक्रिया सर आपका भी। आप थे हमारे साथ प्रोफेसर मोहम्मद मुअज़्ज़मुद्दीन सर हैं भाषा शिक्षा विभाग NCERT नई दिल्ली से, और सर ने हमें बताया कि रुबाई क्या होती है। कुछ शायरों की रुबाइयाँ सर ने हमें यहाँ पढ़कर भी सुनाई और उनका मतलब भी हमें समझाया। अगर आपको भी ये पसंद आया तो आप हमें बता सकते हैं, अपने feedback दे सकते हैं, और भी किसी शायर की रुबाई अगर आपको याद आती है तो भी आप हमसे ये साझा ज़रूर कीजिएगा। सर बेहद शुक्रिया।
बिल्कुल, आपका भी शुक्रिया बच्चों, आपका भी शुक्रिया बहुत बहुत।
जी। सभी तब तलबा का शुक्रिया हमारे साथ यहाँ जुड़ने के लिए और हमारे साथ बातचीत करने के लिए। उम्मीद करते हैं आपको ये कार्यक्रम बहुत पसंद आया होगा। इसी तरह हमारे साथ जुड़ते रहिए और ई विद्या के चैनल्स देखते रहिए। थोड़ी देर में हाजिर होंगे सोशल साइंस का एक कार्यक्रम लेकर, जहां हम बातचीत करेंगे चैप्टर नंबर दो फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया पर। तो अपना ध्यान रखिए और ई विद्या चैनल्स देखते रहिए। नमस्कार।